हाँ जी, तो आज का टॉपिक हमारा है मार्जिनल कॉस्ट और average variable cost U shaped का क्यों होता है। हालाँकि कॉस्ट के स्टार्टिंग में जब मैंने आपको मार्जिनल कॉस्ट का इंट्रोडक्शन दिया था और जब मैंने आपको एवरेज वेरिएबल कॉस्ट का इंट्रोडक्शन दिया था, उस समय ही मैंने आपको इस चीज के बारे में बताया था कि ये यू शेप्ड क्यों होता है। लेकिन फिर से एक अलग से क्वेश्चन लेकर के इसको आइए समझते हैं कि ऐसा क्यों होता है। इसको समझने के लिए सबसे पहले आपको समझना होगा लॉ ऑफ वेरिएबल फैक्टर, जो कि प्रोडक्शन फंक्शन में आपको अच्छे से समझाया गया है। तो लॉ ऑफ वेरिएबल फैक्टर के बारे में अभी बस फिलहाल अभी आप इतना ही समझ लीजिए। जो बच्चे आज मेरे साथ जुड़े हुए हैं और जिन्होंने पहले किया हुआ है वो तो मेरी बात से अच्छी तरीके से सहमत है। लॉ ऑफ वेरिएबल फैक्टर में क्या होता है कि जब स्टार्टिंग में आप एक फिक्स फैक्टर के साथ में वेरिएबल फैक्टर को लगाते हो तो वेरिएबल फैक्टर का जो प्रोडक्टिविटी है, जो प्रोडक्शन है, जो उसका आउटपुट है, वो पिछले वेरिएबल फैक्टर कंपेरेटिवली में ज्यादा होता है। ये मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं, आप पहले मेरी बात को समझिएगा, उसके बाद मैं जो है पूरा सब कुछ बनाऊंगा, सब कुछ देखिएगा। चलिए, किसी भी चीज का अगर हमें प्रोडक्शन करना है, सब कुछ बिल्कुल अच्छे से बता रहा हूं, समझिएगा। किसी भी चीज का अगर हमें प्रोडक्शन करना है तो बिना रिसोर्स के हम प्रोडक्शन नहीं कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम रिसोर्स की, तो रिसोर्स को यहां पर मैं फैक्टर कह रहा हूं, रिसोर्स को ही फैक्टर कहते हैं। अब बात कर रहे हैं कि यहां पर टाइम पीरियड का भी अपना एक इंपॉर्टेंस है। अगर मैं एक शॉर्ट रन की बात कर रहा हूं, मतलब कि एक, अ, शॉर्ट टाइम की बात कर रहा हूं, तो शॉर्ट टाइम में आपके कुछ संसाधन ऐसे होंगे जिसमें आप परिवर्तन नहीं ला सकते हो। आप बिल्डिंग अपनी एकदम से ही शॉर्ट रन में, अगर आपके पास में रातों रात एक ऑर्डर आ जाए तो आप अपनी बिल्डिंग को नहीं बड़ा कर सकते हो शॉर्ट रन में। तो जब मैं पहले बात करता हूं शॉर्ट रन, तो शॉर्ट रन में आप संसाधनों में से, फैक्टर में से आप कुछ चीजें ऐसी हैं जिसमें आप परिवर्तन नहीं कर पाओगे और कुछ चीजों में आप परिवर्तन कर पाओगे। जैसे अगर आपको ज्यादा माल का ऑर्डर आ गया है तो आप ज्यादा लेबर बाहर से उठा करके ले आओगे, ये तो आप इसको बढ़ा घटा सकते हो कम समय में भी। तो जिसको कम समय में, इसको शॉर्ट रन में बढ़ाया घटाया जा सकता है, जिसमें चेंजेस लाया जा सकता है, उस संसाधन को, उस फैक्टर को वेरिएबल फैक्टर कहते हैं। और वो फैक्टर जिसको शॉर्ट रन में आप चेंजेस नहीं कर सकते उसे फिक्स फैक्टर कहते हैं। जब बात प्रोडक्शन की करेंगे, पहले हम कर लेते हैं प्रोडक्शन, उसके बाद हम देख लेंगे क्या कॉस्ट आया है, है ना। तो प्रोडक्शन फिर कॉस्ट, मेरी बात समझे। तो आइए सबसे पहले मैं यहां पर बात करता हूं किसकी, फिक्स फैक्टर की। तो फिक्स फैक्टर में, फिक्स फैक्टर की अगर बात करें Fixed factor, fix factor हमारे पास में लाइक लैंड एक एक एक, इसमें आप चेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है ना। और वेरिएबल फैक्टर मैं यहाँ पर लेबर ले रहा हूँ, ये हमारा वेरिएबल फैक्टर है। और यहाँ पर मैं बात करता हूँ इसके प्रोडक्शन की कि चलिए इनके पास में ये आ, किसान है और ज़मीन मेरे पास में फिक्स है, ज़मीन मेरे पास में फिक्स है, ये मेरे पास में एक ज़मीन का टुकड़ा है, इसमें खेती करना है, लैंड फिक्स है और इसमें मैं लेबर को बढ़ाऊंगा, ठीक है जी। अब जब मैं इसमें लेबर को बढ़ाऊंगा, सबसे पहले मैं फर्स्ट लेबर यहाँ पर लेकर के आता हूँ, तो ये प्रोडक्शन कितना कर पाएगा, ये मान लीजिए ये यहाँ पर फोर के जी का प्रोडक्शन कर पाए, समझाने के पर्पज से आपको बता रहा हूँ बस मैं, चार का प्रोडक्शन कर पाया जो अभी लेबर आया। तो हर एक लेबर आकर करके वो लेबर जो कंट्रीब्यूट करता है, वो जो लेबर प्रोडक्शन करता है, जो अभी लेबर आया उसके प्रोडक्शन को हम मार्जिनल प्रोडक्शन कहेंगे। क्या कहेंगे हम उसको? हम कहेंगे मार्जिनल प्रोडक्शन। अच्छे चीज समझना होगा क्योंकि आपको मार्जिनल प्रोडक्शन के डायग्राम की हेल्प से ही मार्जिनल कॉस्ट का आपको यू शेप प्रूफ करना है। तो ये सारी बातें आपको यूज में अभी आएंगी, इसलिए मैं तो बता रहा हूं इन बातों को, ठीक है जी। हाँ जी, देखिएगा जरा, आपका सिलेबस कल तीस तारीख है ना, कल पूरा हो जाएगा। मेन मेजर जो है आ, जो प्रॉब्लम्स रही वो किस चीज में रही? हाँ जी, देखिए जरा यहाँ पर, तो हमारे पास में क्या है, एक लेबर आया और उसने आ, कितना प्रोडक्शन करा, फोर के जी प्रोडक्शन करा। तो जो ईच लेबर का प्रोडक्शन है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम मार्जिनल प्रोडक्शन कहते हैं। अब सवाल है जो नेक्स्ट लेबर आएगा, एक लेबर मैंने और लगा दिया यहाँ पर, अब मेरे पास में दो लेबर हैं। अब दो लेबर मेरे पास में है तो यहाँ पर मैं प्रोडक्शन की बात कर रहा हूं, तो यहाँ पर सेकंड पहले ने तो चार का प्रोडक्शन करा, दूसरा कितना करेगा, पहले वाले लेबर के कंपेरेटिवली ज्यादा करेगा, कम करेगा या इक्वल करेगा? पहले वाले लेबर के कंपेरेटिवली ज्यादा ही करेगा। तो सेकंड लेबर यहाँ पर आएगा तो वो ज्यादा करेगा, वो सिक्स के जी प्रोडक्शन करेगा। सवाल यह है कि सिक्स के जी क्यों करेगा, क्योंकि जब फिक्स फैक्टर अंडर यूटिलाइजेशन हो रहा होता है और उस पर जैसे ही आप वेरिएबल फैक्टर लगाते हो तो फिर वो फुल्ली यूटिलाइजेशन की तरफ जाता है। यहाँ पर वर्क, वर्कर लेबर ज़्यादा होने की वजह से वर्क डिवीजन होता है, काम आपस में ये बांट लेते हैं। वर्क डिवीजन होने से स्पेशलाइजेशन होता है, ये अपने फील्ड के एक्सपर्ट हो जाते हैं और अपने फील्ड के एक्सपर्ट होने से क्या होता है कि टाइमिंग की वेस्टेज को कंट्रोल किया जाता है, टाइमिंग की वेस्टेज नहीं होती है। अगर वर्क डिवीजन अगर आप कर दोगे तो एक लेबर एक काम से जा रहा है दूसरे काम पे, दूसरे काम से कर रहा है तीसरा काम, तो जो ये टाइम वेस्ट हो रहा है ये टाइम आपका बच जाता है, ये प्रोडक्टिविटी में चला जाता है, प्रोडक्शन में चला जाता है वर्क डिवीजन से। और अगर हर लेबर अपना ही अपना काम करता रहा तो उसको उसमें एफिशिएंसी भी मिल जाती है और एफिशिएंसी मिलने से काम में रफ्तार आ जाती है और रॉ मटेरियल का बेटर यूटिलाइजेशन हो पाता है। तो इसी वजह से यहाँ पर एक लेबर ज़्यादा बढ़ने की वजह से वर्क डिवीजन स्पेशलाइजेशन का बेनिफिट इनको यहाँ पर मिलेगा। मेरी बात समझे? अगर आपके ही मान लीजिए दस जगह अलग-अलग जगह पर खेत है तो वहाँ खेती करने में जितना समय जाएगा और एक ही जगह पर उतनी ही ज़मीन है, उसमें समय आपका कंपेटिवली कम जाएगा। इस बात को आप समझिएगा। तो यहाँ पर आपके पास में इसी तरीके से सेकंड ने कितना प्रोडक्शन करा, सिक्स करा, ठीक है जी, क्लियर है। और इसी तरीके से नेक्स्ट लेबर आएगा तो वो ज़्यादा प्रोडक्शन करेगा, वो आठ कर देगा, क्लियर है ना। और उसके बाद फिर लेबर आएंगे तो एक समय पर अब आपके पास में अगर आपका क्वेश्चन से रिलेवेंट टॉपिक नहीं हुआ, मैं अभी ग्रुप से आपको एग्जिट कर दूंगा जो हैंड रेज कर रहे हैं। हाँ जी देखें जरा, तो यहां पर आपके पास में क्या है कि ये चार, अब फोर्थ लेबर आया तो इसने भी पहले से ज़्यादा प्रोडक्शन करा दस। अब इसके बाद एक लेबर और आया तो अब प्रोडक्शन लेवल क्या हो रहा है, ये अब पहले से ये करेगा, करके देगा, या फिर आप ऐसे कह लीजिए आठ के बाद अब ये कम करने लग जाएगा छः। अब पांच लेबर आया तो चार और छः पर आया तो अब प्रोडक्शन लेवल कम करता जा रहा है, सात लेबर आया तो जीरो, और इसके बाद एक और लेबर आ गया तो माइनस दो। तो आप पहले देखिएगा शुरू में क्या देखने को मिल रहा है आपको कि हर नेक्स्ट लेबर पहले से ज्यादा प्रोडक्शन कर करके दे रहा है, उसके बाद जब नेक्स्ट लेबर आया तो वो पहले से कम प्रोडक्शन कर करके दे पा रहा है। अब ऐसा क्या हो गया, पहले तो वर्क डिवीजन हो रहा था, अब ऐसा क्या हुआ कि लेबर पहले से कम प्रोडक्शन करके दे रहा है, इसने तो आठ केजी करा था, अब ये इससे कम करके दे रहा है। अब बताइए स्टार्टिंग में तो पता है वर्क डिवीजन, स्पेशलाइजेशन, बहुत सारे रीजंस हैं, इसकी वजह से हर नेक्स्ट लेबर पहले से ज्यादा प्रोडक्शन कर पाएगा, बट फिर बाद में ऐसा क्या हो गया जिससे कि अब मेरा नेक्स्ट लेबर पहले से कम प्रोडक्शन करके दे पा रहा है। मैं ये नहीं कह रहा नहीं दे रहा है, काम कर रहा है, काम करके दे भी रहा है, रिटर्न्स दे रहा है, रिटर्न्स मिल रहे हैं, लेकिन पहले से कम रिटर्न्स मिल रहे हैं। ऐसा क्या रीजन रहा होगा बताइए? इसके पीछे एक यह बड़ा एक अहम कारण रहा है क्योंकि आपका फिक्स फैक्टर की भी अपनी एक सीमा है। आपको क्या लगता है कि एक कंप्यूटर पे 10 लोगों को बिठा देंगे आप तो काम 10 गुना बढ़ जाएगा? नहीं, उसकी भी अपना जो है एक, एक ऑप्टिमम कॉम्बिनेशन होता है उसका। एक अगर सिस्टम की बात करूं, कंप्यूटर की बात करूं, तो उसका अपना एक ऑप्टिमम कॉम्बिनेशन है, एक कंप्यूटर पे कोई एक ही पर्सन उसको हैंडल करेगा। तो हर फिक्स फैक्टर का इसी तरीके से अपना एक ऑप्टिमम कॉम्बिनेशन होता है कि यहां पर इतने वेरिएबल फैक्टर तक ये अच्छे से काम कर पाएगा। उसके बाद अगर आपने वेरिएबल फैक्टर लगाए तो कहीं ना कहीं फिक्स फैक्टर की अवेलेबिलिटी कम हो जाएगी, उसकी उपलब्धता कम हो जाएगी, स्थिर संसाधन उपलब्ध कम मात्रा में हो पाएंगे आने वाले वेरिएबल फैक्टर के लिए, उनके पास में काम करने के लिए अपॉर्चुनिटीज कम रहेंगी, इसकी वजह से वो उतना काम नहीं करके दे पाएंगे, उससे पहले से कम काम कर करके ये दे पाएंगे। और यही एक, एक टाइम ऐसा भी आएगा कि जब आप एम्प्लॉय लेबर लगाओगे तो उसके पास में काम करने की कोई गुंजाइश ही नहीं रहेगा, कुछ काम करने के लिए रहेगा ही नहीं, फिक्स फैक्टर पूरी तरीके से ऑक्यूपाइड हो चुका है। तो यहां पर अगर आप देखेंगे वो वेरिएबल फैक्टर आ कर करके और खाली बैठ करके चला जाएगा तो आपका जीरो प्रोडक्शन होगा। और उसके बाद भी अगर आप नहीं माने तो आपका यहाँ पर एक समय ऐसा आएगा कि वो जो है, अगर आपने लेबर जरूरत से ज्यादा वहां पे लगा दिए, एक सिस्टम में 10 लेबर लगा देने का मतलब क्या है, कोई भी काम नहीं हो पाएगा, काम खराब ही हो जाएगा, कोई कीबोर्ड ले जाएगा, कोई माउस ले जाएगा, कोई मॉनिटर ले जाएगा, काम हो गया। तो यहाँ पर क्योंकि ले-, लेबर मैनेजमेंट का इशू आ जाता है जब अगर आप फिक्स फैक्टर पे जरूरत से ज़्यादा अगर आप लगा देंगे तो, तो उस समय फिर आपको वो काम करने की जगह काम बिगाड़ने लग जाएगा। तो मैं बस इतना से बात कहना चाह रहा था कि आपको स्टार्टिंग में बच्चे क्या मिलता है, इंक्रीजिंग रिटर्न मिलता है। स्टार्टिंग में क्या मिलता है आपको, इंक्रीजिंग रिटर्न मिलता है। इस बात को आप समझ जाइए, ठीक है ना, क्लियर है। स्टार्टिंग में आपको इंक्रीजिंग रिटर्न मिलेगा और उसके बाद ये भी रिटर्न है आपका बच्चे, ये भी रिटर्न है आपका, ये भी रिटर्न है आपको, ये भी तो प्रोडक्शन करके दे रहे हैं ना, लेकिन इसको हम बोलते हैं डिक्रीजिंग रिटर्न, क्लियर है। और इसको हम बोलते हैं नेगेटिव रिटर्न। ये हमने लॉ ऑफ वेरिएबल फैक्टर में अच्छे से इस बात को हमने यहाँ पर समझा था। क्लासेस चलती रहेंगी, अभी आप क्लासेस जो है वो फिलहाल देखते रहिए, अच्छे से समझते रहिए। ये आपको समझ में आया। अब मैं बात करता हूं यहां पर, अब यहीं से मैं एक बात और समझाने की कोशिश कर रहा हूं। क्या मैं बात कॉस्ट की करता हूं, ठीक है। देखिएगा, सबसे पहले आ, सबसे पहले अगर आप देखिएगा, मैं एक लेबर लेकर के आता हूं और इस लेबर का अपना एक वेजिस है, सौ रुपये है, ठीक है। और जो मेरा आउटपुट हो पा रहा है, जो मेरा प्रोडक्शन हो पा रहा है, मार्जिनल प्रोडक्शन, ये लेबर जो है दस यूनिट का प्रोडक्शन कर पाया, दस यूनिट का प्रोडक्शन कर पाया, तो मेरा पर यूनिट पे, एक यूनिट पे कॉस्ट कितना आ रहा है? मार्जिनल कॉस्ट का मतलब यही होता है कि एक जो इंडिविजुअल लेबर आ रहा है उसके ऊपर कितना खर्चा आ रहा है। खैर यहाँ तो हंड्रेड रुपीज़ का खर्चा आ रहा है, बट एक यूनिट के ऊपर कितना खर्चा आ रहा है, एक यूनिट के प्रोडक्शन पे कितना खर्चा आ रहा है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कितना खर्चा आया आपका, दस रुपये। नेक्स्ट टाइम अगला लेबर आया तो भैया मैं वेजेस तो इसका वही रखूंगा ना, सौ रुपये, और ये कितना प्रोडक्शन करके देगा नेक्स्ट लेबर, पहले से कम या पहले जितना है, पहले ज़्यादा, पहले से ज़्यादा, समझे। तो मान लीजिए ये बीस करके देता है, तो कितना खर्चा आया आपका, पाँच। और उसके बाद अगर आप देखेंगे नेक्स्ट लेबर आया तो उस पर भी सौ रुपये खर्चा आया और उसने पच्चीस करके दिया तो कितना आया आपका, चार। फिर नेक्स्ट लेबर आया, क्योंकि भैया स्टार्टिंग में हर नेक्स्ट लेबर पहले से ज़्यादा प्रोडक्शन करके देता है, इस बात को समझिएगा आप। और आपको पता है कि सेम कॉस्ट में पहले से ज़्यादा प्रोडक्शन होगा तो पर यूनिट कॉस्ट आपका कम हो जाएगा, तो इसलिए आपका मार्जिनल कॉस्ट गिरता चला जा रहा है। एक के समय के बाद जब ये प्रोडक्शन लेवल, अगला लेबर आपको पता है कि ऐसा हमेशा सिलसिला जारी नहीं रहेगा शॉर्ट रन के अंदर, अब ये अपना प्रोडक्शन लेवल धीरे धीरे क्या कर देगा, कम कर देगा, तो वापस ये कम हो जाएगा, अगला लेबर कम कर पाएगा, तो आपके बाद दस, दोबारा से आपका मार्जिनल कॉस्ट क्या होने लग गया, बढ़ने लग गया, फिर ऐसे बढ़ने बढ़ता ही चला जाएगा। तो यहाँ पर आप एक बात कह सकते हो डायग्राम के फॉर्म में, एक बात आप कह सकते हैं, ये समझाने के लिए सारी बातें मैं बता रहा हूँ, अच्छे से आप मेरी बात समझ पाओ। डायरेक्ट अगर मैं चीज़ें लिखवाना चाहूँ तब तक तो मेरा चैप्टर खत्म हो जाता, लेकिन आप अच्छे से समझें, इसी पर्सपेक्टिव से बातें की जा रही हैं। तो चलिए अब बात करते हैं डायग्राम की। देखिए पिछली क्लासेस से कनेक्टेड है कॉस्ट, हमेशा ध्यान रखना ये पूरा यूनिट कनेक्टेड रहता है और आगे भी सारा कनेक्टेड मिलेगा आपको, कुछ भी ऐसा नहीं है जो बिल्कुल फ्रेश हो। देखिए Y origin X, Y origin X. पहले मैं मार्जिनल कॉस्ट यू शेप का क्यों होता है और average variable cost U shape का क्यों होता है, ये सवाल है हमारा। तो यहाँ पर पहले मैं बनाता हूँ मार्जिनल प्रोडक्शन, एवरेज प्रोडक्शन, ठीक है।
मार्जिनल प्रोडक्शन ऐसा डायग्राम होता है। क्यों होता है ये मैंने आपको जो है प्रोडक्शन फंक्शन में रिलेशनशिप बताया है, समझाया है, ध्यान रखिएगा इस बात का। तो सभी स्टूडेंट से मैं सलाह दे रहा हूँ कि भैया पिछली क्लासेस को देख करके ही देख, देखिएगा आप, क्योंकि उसी तरीके से क्लासेस आपको यूट्यूब पे अपलोड कर रहा हूँ। अब एक बार बताइए जरा आप, सबसे पहले मुझे एक बात बताएँ कि यहाँ पर सबसे पहले एक चीज़ आपको समझने वाली बात यह है कि जब तक आपका, इस लाइन को जरा समझिए, मायने समझिए इस लाइन का मतलब, बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये। लाइन देख रहे हैं आप, ये क्या है? ये बता रहा है कि मार्जिनल कॉस्ट आपका क्या हो रहा है, मार्जिनल प्रोडक्शन आपका यहां तक, इस पॉइंट तक, पी पॉइंट तक, पी पॉइंट तक मार्जिनल प्रोडक्शन क्या हो रहा है आपका, बढ़ रहा है। और आपने क्या समझा, जब तक आपका मार्जिनल प्रोडक्शन बढ़ रहा है तब तक आपका मार्जिनल कॉस्ट घट रहा है। ये बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो यहां तक आपको देखेंगे कि आपका मार्जिनल कॉस्ट जो है वो आपका गिरेगा। और जब आपका मार्जिनल प्रोडक्शन आपका कम हो रहा है, मार्जिनल प्रोडक्शन आपका डिक्रीज होने लग गया, तो मार्जिनल कॉस्ट क्या होने लग गया था, बढ़ गया था, बढ़ने लगा था। तो अब इसके बाद क्या होगा, ये आपका बढ़ेगा। तो ये आपका हो गया मार्जिनल कॉस्ट। तो derivation of marginal cost with the help of marginal physical production, marginal production. मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? कोई डाउट किसी बच्चे को तो प्लीज आप इस बात को जरूर आ, समझने की कोशिश करेंगे। क्लियर है जी? कोई डाउट किसी बच्चे को तो प्लीज पूछिएगा। तो आपको पता लगा मार्जिनल कॉस्ट आपका यू शेप्ड का क्यों रहता है। अब बात करते हैं एवरेज वेरिएबल कॉस्ट का। तो एवरेज वेरिएबल कॉस्ट पे अगर आप जाते हैं, ये देखिए यहां तक एक बात देखने को मिल रहा है कि आपका एवरेज प्रोडक्शन आपका बढ़ता जा रहा है। एवरेज प्रोडक्शन आपका क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो आपका प्रोडक्शन जितना ज़्यादा आपका बढ़ता चला जाएगा उसी कॉस्ट में आप पहले से ज़्यादा चीज़ें प्रोड्यूस कर पाएंगे, तो फिर आपका एवरेज कॉस्ट भी आपका कम आएगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो इस तरीके से आप यहाँ पर एवरेज कॉस्ट को आप इस तरीके से आप गिराते हुए बनाएंगे।
ठीक है, क्लियर है। और इसके बाद आपके पास में एवरेज प्रोडक्शन क्या होने लग गया आपके पास में, पिंक लाइन से देखिएगा, पिंक लाइन से कनेक्ट करें इसको एवरेज वेरिएबल कॉस्ट के बारे में, दिस वन, ठीक है। जब तक ये आपका बढ़ रहा है तो आपका एवरेज वेरिएबल कॉस्ट आपका क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और जब इसके बाद ये घटना शुरू होगा एवरेज प्रोडक्शन, तब तक आपके पास में एवरेज वेरिएबल कॉस्ट आपका बढ़ेगा। क्लियर है। और ये इसके मैं मिनिमम से ही काटना है, इस बात को तो आपको हमेशा ध्यान रखना है। ये डायग्राम बनाएंगे, डायग्राम आपको पूरी तरीके से सही होगा। वीडियो अटक रहा था बच्चे, वीडियो अगर अटक रहा था तो कोई बात नहीं, कंटेंट में मैं साथ साथ एक पैरेलल रिकॉर्ड लेकर के चल रहा हूँ। सर आठ लेबर पर नो मार्जिन प्रोडक्शन नहीं हो सकता क्या? वो तो समझाने का पर्पज है बस आपको, डेटा आप कितना ज़्यादा भी आप आगे लेके चले जाइए। कोई भी डाउट हो आपको हो तो पहले आप कमेंट में आप अपना मैसेज डालें और हैंड रेज करें। जब, जबकि मैं प-, ये जो टॉपिक पढ़ा रहा हूँ इस टॉपिक से रिलेटेड कोई बात हो कि सर यहाँ पर ये चीज़ें बता दीजिए, वहाँ पर हैंड रेज करेंगे तो वहाँ पर अच्छा रहता है, बाकी बच्चों के भी डाउट्स क्लियर हो जाते हैं उससे रिपीटेशन से। लेकिन फिर अगर हम किसी और टॉपिक पर बात करेंगे टॉपिक के बीच में तो क्या होता है वो फ्लो टूट जाता है और आपके लिए भी बड़ा बोरियत हो जाता है। ऑफलाइन बैचेस में टीचर को, टीचर की एक्स्ट्रा बातों को, अ, आप पेशेंस के साथ में सुन सकते हैं। ऑनलाइन में इतना पेशेंस नहीं रहता है कि ऑनलाइन होता है जल्दी से कंटेंट हो हमारा, तो इसलिए मैं यही कोशिश करता हूँ कि इधर उधर की बात ना हो। हाँ जी, ये समझ में आपको आया? तो अब मेरा सवाल क्या था, अपने सवाल पर आते हैं। यहाँ पर यही बात बताने की कोशिश आपको की जा रही है। ये कुछ टेबल से भी आपको चीज़ें बताने की कोशिश की गई है। तो ये सारी बातें हैं, इसको आप पढ़ेंगे तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। ये डायग्राम आपको कैसे बना वो बातें मैं अच्छे से आपको बता चुका हूँ। ठीक है जी, एक पॉइंट जो जहाँ तक आपका एमपी बढ़ रहा है वहाँ से, जहाँ इंटरसेक्ट हो रहा है यहाँ से, तो मार्जिनल कॉस्ट यहाँ तक गिरेगा, इसके बाद आपका बढ़ेगा। और ये तो आपका हमेशा मार्जिनल कॉस्ट तक यहाँ तक आप गिराओ, एवरेज वेरिएबल कॉस्ट को साथ उठा दो। तो ये डायग्राम बना देंगे अगर आप, तो आपके मार्क्स वहाँ पर बन जाएंगे। ये क्वेश्चन हो चुका है हमारा, ये क्वेश्चन हो चुके हैं हमारे। अब मेरा अगला क्वेश्चन है, क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, derive the long run average cost curve for a firm. आज कॉस्ट खत्म हो जाएगा, अभी की क्लासेस में ही खत्म, आज मतलब कि अभी खत्म हो जाएगा कॉस्ट। ठीक है, आखिरी चैप्टर आज शाम को भी मैं स्टार्ट करूंगा, ऑलमोस्ट आज शाम को मैं आधा उस चैप्टर को भी, अ, उसका कुछ इंट्रोडक्शन दे कर करके जो अभी, अभी आपका है मार्केट चल रहा है, दो बा-, दो चैप्टर तो उसमें से दो टॉपिक तो उसमें हो ही गए। शाम को भी मैं उसकी क्लासेस लूँगा और उसके बाद जो है, अ, आपका कल मॉर्निंग में मैं वाइंड अप करने की पूरी कोशिश करूंगा, कल तीस तारीख है।
हाँ जी, देखिए जरा, derive the long run average cost curve for a firm from the short run cost curve, why does it have a U shaped? ये यू शेप्ड का क्यों रहता है? Derive the long run cost. देखिए लॉन्ग रन कॉस्ट का मतलब क्या होता है, अगर मैं बात आपसे कहूं कि समझिएगा जरा, long run cost, long run का मतलब आप समझते हैं कि कुछ एक लंबे समय अवधि की बात की जा रही है, और जब लंबे समय अवधि की बात की जा रही है तो वहाँ पर आपको ये बात समझना होगा कि वहाँ पर आपके पास में लंबे समय में कुछ भी स्थायी नहीं होता है। आने वाले दस साल के बाद ये कुछ भी स्थायी नहीं होगा। मैं स्थायी मतलब कि मैं ये नहीं कह सकता कि फिक्स कॉस्ट मेरा जो रेंट है यहाँ का क्लासरूम का या स्टूडियो का, ये रेंट भी मेरा इतना ही रहेगा आने वाले दस साल के बाद। हाँ, मैं ये कह सकता हूँ कि मेरा अगले महीने तक तो मेरा अगले महीने का मैं ले, बो, बोल सकता हूँ अगले महीने मेरा इतने रहेगा, ये फिक्स कॉस्ट है। तो शॉर्ट रन में होता है fix cost, but long run में कुछ भी फिक्स नहीं होता है। अगर मैं दस साल के बाद मैं ये नहीं बोल सकता कि मेरा ये कॉस्ट इतना ही रहेगा दस साल के बाद तक। तो यहाँ पर शॉर्ट रन में होता है एक फिक्स कॉस्ट, एक होता है वेरिएबल कॉस्ट, पर बात लॉन्ग रन की चल रही है तो लॉन्ग रन में कुछ भी फिक्स कॉस्ट नहीं होता है। लॉन्ग रन में सिर्फ एक ही होता है, सबको हम वेरिएबल कॉस्ट ही बोलेंगे। समझे, क्लियर है? तो लॉन्ग रन का हम कॉस्ट बना रहे हैं, लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं? Long run average cost, long run average cost. ठीक है जी, आइए डायग्राम से आप समझ जाएंगे इसको। जनरली होता क्या है इसमें, ये मेरे पास में लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट है, यहाँ पर मेरे पास में क्वांटिटी है। ठीक है, जनरली होता क्या है कि, अ, अगर हम शॉर्ट रन में काम करते हैं तो मैं वहाँ पर काम करना ज़्यादा पसंद करूँगा जहाँ पर देखिए हर प्रोड्यूसर की यही इंटेंशन होता है कि उसका कॉस्ट कम से कम है, एवरेज कॉस्ट कम से कम आए, मतलब पर यूनिट खर्चा उसका कम से कम हो जाए। हर प्रोड्यूसर इस एफर्ट में लगा रहता है क्योंकि जितना कॉस्ट को वो कम करेगा मार्केट में कम प्राइस भी रख सकता है और कंपटीशन भी दे सकता है।
और प्रॉफिट मार्जिन भी उसका अच्छा रहेगा। तो प्रॉफिट की सिचुएशन, प्रॉफिट मैक्सिमाइज का जो उसका एम होता है प्रोड्यूसर का, उसको वो अचीव कर पाएगा। तो बहुत ज़रूरी है कि वो अपना पर यूनिट कॉस्ट, मतलब एवरेज कॉस्ट जो है वो क्या करे, वो अपना मिनिमम से मिनिमम रखे। तो हर प्रोड्यूसर वहां पर ऑपरेट करना चाहेगा जहां पर उसका एवरेज कॉस्ट क्या हो, उसका कम से कम आए। तो अगर मैं बात करूं यहां पर पहले शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट की अगर मैं बात करूं, जैसे ये है, इसको मैं बोल सकता हूं शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट, ठीक है जी, क्लियर है। तो यहां पर यू शेप्ड का होगा, तो प्रोड्यूसर क्या चाहेगा कि इसके मिनिमम को ऑपरेट करे। प्रोड्यूसर तो यही चाहेगा कि इसके मिनिमम को ऑपरेट करता हुआ वो आगे बढ़े, ठीक है। और इसी तरीके से अगर, लेकिन वो, ये तो बात रही शॉर्ट रन की, लेकिन जैसे जैसे एक समय बीतता जाएगा लॉन्ग रन के अंदर क्या होगा, लॉन्ग के अंदर जब वो अपने बिजनेस को एक्सपेंड करेगा तो वहां पर एक मशीन से दो मशीनरी भी ले आएगा, अपने लैंड बिल्डिंग एक से दो भी कर देगा लंबे समय में। तो लंबे समय की अगर मैं बात करूं तो लंबे समय में एवरेज कॉस्ट को लाने के लिए एक नया प्लांट है, नई मशीनरी हम लेकर के आएंगे, तो यहां पर स्पेशलाइजेशन का फायदा उसको मिलेगा। अब वो आगे प्रोडक्शन करेगा तो आगे वो कहाँ ऑपरेट करेगा, आगे का प्रोडक्शन अपना बढ़ाना चाह रहा है तो आगे वो यहाँ पर मिनिमम यहाँ पर है, ये यहाँ पर ऑपरेट करना चाहेगा। इसी तरीके से कि वो फिर इस तरीके से आगे ये शॉर्ट टर्म एवरेज कॉस्ट है, शॉर्ट टर्म एवरेज कॉस्ट है, शॉर्ट टर्म एवरेज कॉस्ट है, क्लियर है। इस तरीके से वो हर शॉर्ट टर्म के, एक मिनट होल्ड करेंगे, और इस तरीके से वो फिर से इसकी शॉर्ट टर्म के जो है वो मिनिमम पे काम करेगा और ये फिर इस तरीके से वो काम करता चला जाएगा। और आप जब इन पॉइंट्स को, इन मिनिमम पॉइंट्स को कनेक्ट कर देंगे कुछ इस तरीके से, तो ये आपका long run average cost curve आपका बन जाएगा। इसको हम एनवेलप कॉस्ट कर्व भी कहते हैं, एनवेलप जिसके अंदर सारे शॉर्ट टर्म कॉस्ट आपके आ जाते हैं। एवरेज कॉस्ट क्या होता है, पर यूनिट कॉस्ट जब इक्वली सब में शेयर कर देते हैं, और मार्जिनल कॉस्ट भी पर यूनिट कॉस्ट है, लेकिन वो इक्वल शेयर नहीं किया जाता है, वो जो नए यूनिट का प्रोडक्शन कर रहे हैं उसमें जितना भी आ गया वो मार्जिनल कॉस्ट है। बट एवरेज कॉस्ट में सबको टोटल कॉस्ट को डिवाइड कर देते हैं और सब में इक्वली मार देते हैं, तो ईच यूनिट पे कितना आ रहा है। ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया long run average cost curve हो गया।
तो हर फर्म क्या करती है कि जैसे ही अपने बिजनेस को वो एक्सपेंड करती है, बिजनेस को धीरे धीरे लॉन्ग रन में वो अपना बढ़ाती है, तो नए प्लांट एंड मशीनरी लेकर के वो आएगी। तो नए प्लांट एंड मशीनरी लेकर के वो आएगी तो उसको, उसको स्पेशलाइजेशन का उसको फायदा मिलता है और वो उसके मिनिमम पर काम करेगी, मिनिमम पर ऑपरेट करेगी और फिर आगे इसी तरीके से बिजनेस को बढ़ाएगी और उसका कॉस्ट क्या होता चला जाएगा, धीरे धीरे कम होता चला जाएगा। आप इसका एग्जाम्पल समझेंगे कि आपने एक फैक्ट्री लगाई और उस फैक्ट्री में आप जो है सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहे हो, सिर्फ और सिर्फ आप एक पार्ले जी बना रहे हो, तो शायद उस पार्ले जी की लागत 10 लाख रुपए आ जाए, 10 लाख रुपए की एक पार्ले जी। लेकिन पार्ले जी आज 5 रुपए का भी क्यों मिल रहा है, इतना सस्ता क्यों मिल रहा है? क्योंकि क्वांटिटी जैसे जैसे बढ़ती चली जाती है पर यूनिट कॉस्ट कम होता चला जाता है। अब पर यूनिट कॉस्ट कैसे कम होता चला जाता है? क्योंकि क्वांटिटी बढ़ रही है तो सिर्फ और सिर्फ आपका रॉ मटेरियल ही आपका लगेगा। अब अगली क्वांटिटी के लिए आपको अलग से लेबर, अलग से बिल्डिंग, अलग से आपको सब कुछ अरेंज करने की कोई नीड नहीं है। मैंने पहले भी कहा था कि कई बार दो बहनों की शादी एक ही दिन कर दी जाती है, उसके पीछे कारण यह है मेहमान तो उतने ही रहेंगे तो वो डबल डबल तो खाएंगे नहीं, तो वो खाने का खर्चा बच गया, टेंट डबल डबल लगाएंगे नहीं, टेंट का खर्चा बच गया, कपड़े डबल डबल पहनेंगे नहीं, कपड़े खर्चा बच गया। तो फिर इस तरीके से जो मेरी कॉस्ट कम आएगी। तो यहीं पर इसी तरीके से बिजनेस को हम बढ़ाते चले जाते हैं और उसका इफेक्ट दिखता है कि हर किसी का मिनिमम मेरा कॉस्ट धीरे धीरे डाउन होता चला जाएगा। और फिर एक समय के बाद, एक एक्सपेंशन के बाद फिर मेरा कॉस्ट जो है, जब एक, एक लेबर मैनेजमेंट का काम आ जाता है, जब बहुत बड़े स्केल पे चले जाते हो तो आपका कॉस्ट बढ़ने लग जाता है। क्लियर है, समझे? तो लॉन्ग रन में फाइनली जो लॉन्ग रन का मिनिमम पॉइंट है आप यहां पर ऑपरेट करेंगे। क्या कहता है थ्योरी में? Derivation of long run average cost. In the long run all cost are variable. Long run में क्या रहता है, सभी कॉस्ट वेरिएबल रहता है। So there is no need to make, uh, differentiate between the variable cost and fixed cost. Long run में तो सब कुछ सब वेरिएबल रहता है, तो लॉन्ग रन में आप वेरिएबल और फिक्स कॉस्ट के अंदर डिफरेंशिएट आप नहीं कर सकते हैं। The average cost in the long run can be derived from the short run average cost. When the firm change its plant size in order to reduce average cost of, uh, of producing more and more output, so long run average cost is the locus of reducing the short term average cost. वही बात है जो आपको बताया मैंने।
ये डायग्राम कुछ इस तरीके से ना, आप इसको ऊपर से बनाते हुए ही ऐसे आ जाओ, ऊपर से बनाते हुए आ जाओ और एक ऐसा कॉस्ट कर्व बनाओ जो कि सभी को क्या करे, कवर कर दे, सभी को टेंजेंट हो, किसी को भी इंटरसेक्ट ना करे। कुछ इस तरीके से आप जो है बनाते हुए आप आगे आइए, जहां पर क्या ये टेंजेंट है, यहाँ टेंजेंट है। फर्म को लग रहा है कि एक और प्लांट लगा देगा, प्रोडक्शन लेवल और बढ़ा देगा वो, तो फिर क्या होगा, उसका कॉस्ट जो आज आ रहा है, आज जो उसका कॉस्ट का लेवल है, कल उसका कॉस्ट का लेवल कम हो जाएगा। तो फर्म ने एक और प्लांट लगा लिया, कॉस्ट कम हो गया। अब फर्म सोच रहा है क्या कि अगर और मैं एक्सपेंशन कर लूँ तो फिर मेरा मेरा शॉर्ट टर्म एवरेज कॉस्ट जो है मेरे पास में और भी कम आ जाएगा। इस तरीके से चलते हुए आ रहे हैं और फिर एक समय में बढ़ने लग जाएगा ये, और इन सब शॉर्ट टर्म कॉस्ट को जो कवर करके चलता है उसको हम लॉन्ग टर्म एवरेज कॉस्ट कहते हैं। ठीक है जी। अब सवाल ये है कि शट डाउन पॉइंट किसे कहते हैं। शट डाउन पॉइंट का मतलब होता है कि आप बिजनेस को बंद कर रहे हो, आप अपने बिजनेस में ताला लगा रहे हो। तो ये तो वही उसी स्थिति में आप करेंगे जब आपको नुकसान हो रहा हो, जब आपको लॉस हो रहा हो। उस सिचुएशन में आप क्या करेंगे, आप करेंगे शट डाउन कर देंगे अपने बिजनेस को। अलग-अलग सिचुएशंस होती हैं, आपको पहले समझना होगा। अगर मैं बात करूं परफेक्ट कंपटीशन मार्केट की, पहले आप परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के बारे में समझ लीजिए। बात अगर मैं परफेक्ट कंपटीशन मार्केट की मैं बात कर रहा हूं तो यहाँ पर आप देखेंगे क्वांटिटी की मैं बात करूं तो क्वांटिटी एक दो तीन, कितनी भी क्वांटिटी आप ले लीजिए, प्राइस जो है ना उसमें चेंज नहीं आएगा, प्राइस में चेंज नहीं आएगा। पार लीजिए एक की जगह दो ले लो, दो की जगह तीन ले लो, तीन की जगह चार ले लो, चार की जगह पर पाँच ले लो, इसके प्राइस में चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। तो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में इस लेवल का कंपटीशन रहता है कि जो डिस्ट्रीब्यूटर है वो ऑलरेडी बहुत मिनिमम मार्जिन पे चीज़ों को बेच रहे हैं, अब वो उससे नीचे प्राइस को करेंगे तो वो उनके लिए जो है लॉस की सिचुएशन ही क्रिएट करेगा। इसलिए परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में आप जितनी मर्जी क्वांटिटी लो उसमें प्राइस में कोई चेंज नहीं आता है, तो उसमें प्राइस आपका कांस्टेंट रहता है। क्लियर है जी, मेरी बात समझे? प्राइस आपका कांस्टेंट रहता है। और अगर मैं यहाँ पर बात करूँ कि आपका रिवेन्यू, रिवेन्यू मतलब क्या होता है? रिवेन्यू का मतलब ये होता है कि आपके पास में कितना पैसा आया। रिवेन्यू का मतलब होता है, जैसे मान लीजिए कि एक क्वांटिटी बेचा, प्राइस पाँच रुपए है, तो आप एज अ फर्म आपके पास कितने रुपए आएगा, पाँच आएगा। मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या बन जाएगा, रिवेन्यू। अब पाँच रुपए का एक है, प्राइस का तो मतलब यही होता है कि एक यूनिट की क्या कीमत है।
अगर कोई बोलता है कि मेरे दुकान पे मेरे रजिस्टर की प्राइस बीस रुपए है, तो उसका मतलब ये नहीं कि उसकी दुकान से सारा रजिस्टर उठा के ले जाए, ले जाएंगे आप। प्राइस का मतलब होता है एक यूनिट की वैल्यू। तो इसी तरीके से दो की क्या, क्या आपके पास में दस, और तीन की क्या आपके पास में पंद्रह, और चार की आपके पास में बीस, और पाँच की आपके पास में पच्चीस हो जाएगी। ये टोटल रिवेन्यू है। अब टोटल रिवेन्यू आपके पास में एक होता है मार्जिनल, एक होता है आपका एवरेज रिवेन्यू। एवरेज रिवेन्यू कैसे बनेगा समझिएगा, औसत मतलब कि total revenue divided by quantity. तो आप पाँच को एक से डिवाइड कर देंगे तो औसतन सभी यूनिट पे कितना आपको पैसा मिल रहा है, पाँच। तो आप इस बात को जरा समझिएगा कि ये आपका एवरेज रिवेन्यू आपका सेम है। एवरेज रिवेन्यू औसतन पर यूनिट आपको कितना पैसा मिल पा रहा है। और अगर आप मार्जिनल रिवेन्यू की बात करते हैं तो पहले पे तो सेम रहेगा, मैं आगे डिटेल में बताऊंगा शाम को इस बारे में, बट अभी जो बताने जा रहा हूँ थोड़ा सा समझिएगा। चेंज इन आपका टीआर, इसका मतलब ये होता है कि एक एक्स्ट्रा यूनिट को बेचने से आपके रिवेन्यू में जो एडिशन होता है, एक एक्स्ट्रा यूनिट को बेच रहे हो तो उस पर कितना पैसा आपको प्राप्त होगा एक एक्स्ट्रा यूनिट पर, उसको हम मार्जिनल रिवेन्यू कहते हैं। या एक एक्स्ट्रा यूनिट दो पर दस रुपये, तीन बेचे तो मैंने पंद्रह रुपये, तो तीसरे पर कितने रुपये मुझे मिले, तो दो पे पाँच, सब पे पाँच। तो एक बात ध्यान रखना, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में ए आर, एम आर और आपका प्राइस तीनों के तीनों क्या होते हैं, तीनों के तीनों सेम होते हैं किसी भी आउटपुट लेवल पर, और बिल्कुल तीनों के तीनों कांस्टेंट होते हैं। इसलिए मैं परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के अंदर अगर मैं एवरेज रिवेन्यू की बात करूं, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में अगर मैं बात करूं एवरेज रिवेन्यू की या फिर आपके प्राइस की, ये एवरेज रिवेन्यू है, मेरी बात समझे। इसको आप बोल दीजिए एवरेज रिवेन्यू, इसको बोल दीजिए आप प्राइस, इसको आप बोल दीजिए मार्जिनल रिवेन्यू, तीनों एक ही है परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में। क्लियर है। अब मैं बात करता हूं यहां पर किस चीज की, यहां पर मैं बात करता हूं आपके जो है, अ, कॉस्ट की, कुछ लागत की बात करते हैं हम। कॉस्ट की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले दो डायग्राम बनाते हैं हम यहाँ पर, एक है एवरेज, अ, कॉस्ट एंड एक एवरेज वेरिएबल कॉस्ट और एक मार्जिनल कॉस्ट। सबसे पहले आप यहाँ पर मार्जिनल कॉस्ट का डायग्राम बना सकते हैं। मार्जिनल कॉस्ट का आप डायग्राम बनाएंगे, मार्जिनल कॉस्ट का डायग्राम हम बनाएंगे दिस वन, ठीक है। ये डायग्राम क्या आपका मार्जिनल कॉस्ट का डायग्राम है, कुछ इस तरीके से, बात समझे। अब एक फर्म का इक्विलिब्रियम कहाँ होगा, सवाल ये है, मतलब कि एक उत्पादक का संतुलन कहाँ होगा। एक उत्पादक का संतुलन कहाँ होगा, इस बात को समझने से पहले आप इस बात को समझ लीजिए कि उत्पादक का संतुलन होता क्या है, प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम होता क्या है। जब एक प्रोड्यूसर को मैं अप, एक प्रोड्यूसर अपना प्रॉफिट मैक्सिमम कर लेता है, मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करता है, तो उस सिचुएशन को हम क्या कहते हैं, प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम कहेंगे।
जब एक प्रोड्यूसर मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करता है, क्योंकि हर प्रोड्यूसर का मोटिव यही होता है प्रॉफिट अर्न करना, नहीं सिर्फ प्रॉफिट अर्न करना नहीं, मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करना। तो अगर मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करोगे तो आप इक्विलिब्रियम में आ जाओगे। तो ऐसा कहीं किताब में एक बार जब मैं पढ़ रहा था अपने समय में, तो ऐसा लिखा था कि प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम वहां होगा जहां मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट इक्वल होगा, ये बात लिखी हुई थी। तो मेरे दिमाग में सवाल ये था कि यार मैं तो इतना समझता हूं कि प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम का मतलब ये होता है कि उसका प्रॉफिट सबसे अधिक होना चाहिए, और ये मार्जिनल रेवेन्यू का मतलब जहां तक कि मैं समझ पाता हूं कि एक अगली इकाई को कितने में बेच रहे हो, और मार्जिनल कॉस्ट का मतलब मैं ये समझ पाता हूं कि अगली इकाई में कितना खर्चा आ रहा है, और दोनों इक्वल होने का मैं ये समझ में मुझे आ पा रहा है कि अगली इकाई को जितने रुपए में बना रहा हूं उसको ठीक उतने रुपए में बेच पा रहा हूं, तो जितने में बनाया उसको उतने ही बेच दिया, तो बताओ मेरा प्रॉफिट कहाँ हुआ? प्रॉफिट तो हो ही नहीं रहा, प्रॉफिट तो जीरो हो रहा है। तो ये सिचुएशन जो किताब में लिखी हुई थी, इसमें मैंने देखा यार ये तो वो सिचुएशन है जहां प्रॉफिट जीरो हो रहा है और समझाया ये गया है कि प्रॉफिट मैक्सिमम होना चाहिए, तो कैसे यहां पर प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम हो सकता है? सवाल मेरे दिमाग में ये नाचता रहा, ये घूमता रहा। मेरे सवाल को समझ पाए आप कि मेरा क्वेश्चन क्या है कि प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम की जो कंडीशन है marginal revenue equals to marginal cost. बताएं जरा, मेरे क्वेश्चन को समझ पाए क्या भैया? बताइए जरा। देखिएगा बिल्कुल, तो मतलब कि प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम यहां पर क्यों होता है, मेरा सवाल ये था। वो इसलिए होता है बच्चे, मैं एक बात बताइए, आप सुबह से लेकर शाम तक दुकान खोल के बैठे हैं, रात को जब शटर लगा रहे हैं आप, और ल-, जब आप आखिरी कोई चीज आप बेच रहे हो उस पर आपने कुछ नहीं कमाया, आखिरी वाली चीज पर आपने कुछ नहीं कमाया, मतलब जीरो कमाया आपने, जो आखिरी में जो भी आपने टॉफी टॉफी जो भी बेचा आपने उस पर आपने जीरो कमाया, तो इसका मतलब क्या हुआ कि पूरे दिन की कमाई जीरो हो गई? ऐसा मतलब है क्या? इसका मतलब ये नहीं है। तो जब मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट इक्वल होने का मतलब है कि आपका एक यूनिट पर जो खर्चा आया उस पर उतना ही पैसा आया, मतलब उस यूनिट पर आपका प्रॉफिट जीरो हुआ, मार्जिनल प्रॉफिट आपका जीरो हुआ, ना कि आपका टोटल प्रॉफिट जीरो हुआ। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? क्यों marginal revenue and marginal cost तो इक्वल यहां पर भी है, ये पॉइंट भी marginal revenue equals to marginal cost है, ये पॉइंट भी यहाँ पर भी आप देखेंगे मार्जिनल रिवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट इक्वल है, क्योंकि ये कॉस्ट है आपका, दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं ना। हम बताएंगे जैसे इस पॉइंट पर क्या है, इस पॉइंट पे मार्जिनल रिवेन्यू, अगर मैं आप बोलोगे सर आप ये वाला पॉइंट लो, तो बेटा मार्जिनल कॉस्ट इतना है इस पॉइंट पर, समझे, इस क्वांटिटी पे मार्जिनल कॉस्ट इतना है, इसी क्वांटिटी पर रेवेन्यू का तो ये है ना, रेवेन्यू टच करोगे ये है, तो यहाँ तो मार्जिनल रेवेन्यू ज़्यादा हो गया आपका। तो मैं आपसे यहाँ पर ये कह रहा हूँ मार्जिनल कॉस्ट दो जगह पर आपको ऐसा देखने को मिल रहा है, एक यहाँ पर और एक आपको यहाँ पर, marginal revenue equals to marginal cost, जहाँ पर ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं। क्लियर है जी? क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखें ये क्वांटिटी आपके पास में है, ये क्वांटिटी आपके पास में है, मैं शटडाउन पॉइंट समझा रहा हूं आपको, उसके लिए पहले कुछ बेसिक सी बातें समझ लीजिए आप। तो marginal revenue and marginal cost equal है, मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट आपके पास में यहाँ पर भी आपके पास में इक्वल है। तो अब सवाल ये है कि, आ, प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम के लिए तो बस मुझे एक मोटिव को फुलफिल करना है कि मुझे एज अ प्रोड्यूसर प्रॉफिट अपना मैक्सिमाइज करना है। तो यहाँ पर आप इस बात को जरा समझने की कोशिश करें कि आपके पास में इस क्वांटिटी पर, इस क्वांटिटी पर आपकी कॉस्ट को टच करा आपने, तो आपका ये है आपका मार्जिनल कॉस्ट। सेम क्वांटिटी पर आपने रिवेन्यू को भी टच करा तो ये है आपका मार्जिनल रिवेन्यू। दोनों क्या है, दोनों का लेवल इक्वल है, मेरी बात समझे। और यहाँ पर भी आपको देखने को मिलता है कि दोनों को दोनों क्या है, इक्वल है। तो अब फर्म कहाँ पर इक्विलिब्रियम में आएगा, एक बात समझ आइएगा कि marginal revenue equals to marginal cost, it means marginal revenue equals to marginal cost, इसका मतलब होता है, बिल्कुल सही समझे आप, मार्जिनल प्रॉफिट जीरो। मेरी बात समझे? टोटल प्रॉफिट जीरो नहीं होता है, मार्जिनल प्रॉफिट जीरो होता है। मैंने ए-, एक पेन को, कोई मेरा नोन आ गया, जानकार आ गया, रिश्तेदार आ गया, कोई भी आ गया, मैंने अपने एक पेन को उसी कीमत पे दे दिया जिस कीमत पे मैं खरीद कर लाया था। मेरा मार्जिनल कॉस्ट और मार्जिनल रेवेन्यू मेरा बराबर हो गया, तो जीरो, मैंने कुछ कमाया नहीं। इसका मतलब क्या पूरे दिन में मेरी दुकान के प्रॉफिट में कुछ नहीं कमाऊंगा? तो मार्जिनल रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट का मतलब सिर्फ होता है कि उस प्रोडक्ट पर आपका जीरो प्रॉफिट हुआ है, बाकी इसका टोटल प्रॉफिट जीरो नहीं हुआ है। तो यहाँ पर दोनों इक्वल है। एज अ फर्म मैं यहाँ पर स्टॉप नहीं करूंगा, यहाँ पर मैं स्टॉप नहीं करूंगा। क्यों स्टॉप नहीं करूंगा? मेरे लिए स्कोप क्या नजर आ रहा है? अगर मैं आगे प्रोडक्शन करता हूं तो मेरे को पैसा तो इतना ही आने वाला है, लेकिन मेरी कॉस्ट कम जाने वाली है। अगर मैं आगे प्रोडक्शन करता हूं तो आप इस बात को समझिएगा कि आगे प्रोडक्शन करने पर मेरी कॉस्ट तो इतनी आएगी, लेकिन मेरा जो रिवेन्यू है वो रिवेन्यू मेरा जो है वो इतना चला जाएगा। इस अगर मैं Q1 का प्रोडक्शन, Q2 का प्रोडक्शन करता हूं तो कॉस्ट इतनी आएगी और रिवेन्यू मेरा इतना आएगा, तो रिवेन्यू ज़्यादा हो गया, तो आगे मुझे पर यूनिट पर प्रॉफिट आना शुरू हो जाएगा, मार्जिन प्रॉफिट आना शुरू हो जाएगा, समझे? पर यूनिट पर प्रॉफिट। अगर मैं आगे प्रोडक्शन करता हूं तो कॉस्ट इतनी देनी पड़ेगी उस यूनिट के ऊपर, और उस यूनिट पर मुझे पैसा इतना मिलेगा, तो मुझे उस यूनिट पे प्रॉफिट होगा। आगे कोई सा भी यूनिट अगर आप बना रहे हो तो कॉस्ट से ज़्यादा क्या मिल रहा है आपका रिवेन्यू, लागत से ज़्यादा क्या मिल रहा है आपका रिवेन्यू। मेरी बात समझे या नहीं समझे आप? क्लियर है? तो उस पर कॉस्ट कम आ रहा है और उस पर रिवेन्यू आपको ज़्यादा मिल रहा है, तो प्रॉफिट है। तो एक बात बताइए जरा कि जो ये सिचुएशन है, कौन सी, ये, ये जो सिचुएशन है, ये सारी सिचुएशन कौन सिचुएशन है? ये सारा प्रॉफिट वाली सिचुएशन है। इन सब में क्या रखा हुआ है? इन सब में प्रॉफिट रखा हुआ है। मानते हो इस चीज को आप? क्लियर है? लेकिन उसके बाद एक समय एक ऐसा आएगा कि यहां पर आप, यहां पर आपका प्रॉफिट फिर से उस प्रोडक्ट पर, आपका Q1 product पर आपका प्रॉफिट जीरो हो जाएगा जो आपका नेक्स्ट प्रोडक्ट है, क्योंकि आपका कॉस्ट उतना ही आया और रेवेन्यू इतना हुआ। इसके बाद क्यों नहीं बढ़ोगे? जो रेवेन्यू कम है और कॉस्ट ज्यादा है, तो आगे लॉस होना शुरू हो जाएगा पर यूनिट पर। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर पहुंचने हुए पहुंचोगे अगर आप, तो आप सारे मार्जिनल प्रॉफिट को कलेक्ट करते हुए पहुंचोगे और जितना कमाना था आपने आप सब कमा चुके हो, तो आपका मार्जिनल प्रॉफिट को इकट्ठा करोगे तो टोटल प्रॉफिट आपका बनेगा, टोटल प्रॉफिट आपका मैक्सिमम हो जाएगा, क्योंकि आपने सारे प्रॉफिट कलेक्ट कर लिए हैं यहाँ पर। तो कब प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम में होता है? When marginal profit, marginal cost equals to marginal revenue, condition क्या है? और उसके बाद आपका मार्जिनल कॉस्ट बढ़ता हुआ होना चाहिए, इक्वल तो यहां पर भी है बट मार्जिनल कॉस्ट घट रहा है, तो आगे प्रॉफिट की पॉसिबिलिटीज है, तो आगे आप काम करोगे, लेकिन यहां इसके बाद आप काम नहीं करोगे। मेरी बात समझे या नहीं समझे भाई? मेरी बात समझ रहे हो क्या पढ़ा रहा हूं मैं आपको? तो चलिए शटडाउन पॉइंट की बात अब कर लेते हैं।
देखिए सबसे पहले आप क्या करें, एक परफेक्ट कंपटीशन, भैया अगर आप बात समझिएगा, अगर आप बात किसकी कर रहे हैं, बात अगर आप शटडाउन पॉइंट की कर रहे हैं तो आप लॉस की बात कर रहे हैं, आप बात शटडाउन पॉइंट की कर रहे हैं तो एक ऐसी अवस्था की बात कर रहे हैं जहां पर प्रोड्यूसर को क्या हो रहा है, नुकसान हो रहा है, वो अपना जो है बिजनेस बंद करके जा रहा है। चाहे बात लॉस की हो चाहे बात प्रॉफिट की हो, लॉस और प्रॉफिट बिना दो चीजों के कैलकुलेट नहीं हो सकती है, क्या कॉस्ट और एक रेवेन्यू। आप इस बात को जाने बिना कि आप बताइए ये पेन में मुझे कितने का प्रॉफिट हुआ, बताओ, नहीं बता सकते हो। मैं आपको बताता हूँ, इस पेन को मैं दस रुपए में खरीद कर लाया था, मेरी लागत है, मेरा कॉस्ट है, और मैंने बारह रुपए में बेच दिया, क्या हुआ, दो रुपए का प्रॉफिट हुआ। तो आपको दो बात जब तक नहीं पता तब तक आप प्रॉफिट और लॉस की गणना नहीं कर सकते हो। दो बातें कौन सी हैं, एक बात तो आपके पास में यह है कि इस पर मेरी कॉस्ट कितनी आई है, कॉस्ट का देखना जरूरी है, और दूसरा रेवेन्यू, पैसा आ कितना रहा है। मेरी बात समझे? अगर आप अपनी दुकान में एक पार्ले बेचते हो पाँच रुपए का, तो ये पाँच रुपए क्या है आपका, ये पाँच रुपए क्या आपका, ये आपका रेवेन्यू है। लेकिन पीछे से खुद खरीद के उसको साढ़े चार में लाए, तो ये आपका क्या है, ये आपका कॉस्ट है। तो आपका प्रॉफिट कितने का हो रहा है, आपको प्रॉफिट पचास पैसे का हो रहा है। मेरी समझे बात या नहीं समझे? क्लियर है? तो आप बात करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस की, तो उसके लिए तो भैया मुझे दो बातें समझनी होगी, मुझे अपने कॉस्ट को देखना पड़ेगा। तो ये आपका ये तो मार्जिनल रिवेन्यू है, ये प्राइस कर्व भी बोल दीजिए इसको, इसको आप एवरेज रिवेन्यू भी बोल दीजिए, बात एक ही है, ठीक है। अब बात करते हैं, ये तो मेरा रिवेन्यू हो गया, अब बात करते हैं हम किसके, मार्जिनल कॉस्ट की। प्रोड्यूसर कहां पर ऑपरेट करना पसंद करेगा, प्रोड्यूसर यहां पर ऑपरेट कर रहा है इक्विलिब्रियम में, इस बात को समझिएगा, क्लियर है। अब देखिएगा, आप बनाइए क्या, आप बनाए यहां पर average cost and average variable cost. ये कैसे बनाते हैं ऑलरेडी मैं पहले बता चुका हूं आपको। सबसे पहले तो ये बात पता है कि आपका मार्जिनल कॉस्ट तो गिराना है, इसके बाद आपको उठाना है, तो ये आपके पास में एवरेज कॉस्ट आ गया। चलिए, और एवरेज वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है, एवरेज, एवरेज वेरिएबल कॉस्ट में भी आप यहां तक तो गिराओगे, इसके बाद गैप कम कर दोगे, है ना। ये आपके पास में क्या हो गया, एवरेज वेरिएबल कॉस्ट हो गया, ठीक है। अब आप इस बात को जरा समझिएगा कि आपका एवरेज कॉस्ट ये है, एवरेज कॉस्ट ये है, पर यूनिट कॉस्ट आपका इतना आ रहा है, ये लेवल है पर यूनिट कॉस्ट का।
ये है ना कॉस्ट का, ये एवरेज कॉस्ट को टच करा आपने, पर यूनिट कॉस्ट आपका इतना आ रहा है, ठीक है जी, क्लियर है। और पर यूनिट पर आप जो है रिवेन्यू कितनी जनरेट कर रहे हैं, आपका पर यूनिट पर आपका एवरेज रिवेन्यू इतना है। तो मेरी बात समझिएगा कि लागत आपकी कम है, कॉस्ट आपका इतना है, रिवेन्यू आपका इतना है, तो कॉस्ट से ऊपर अगर रिवेन्यू चला गया तो आपको प्रॉफिट होगा नहीं होगा। तो ये, ये सिचुएशन आपकी जो है ये सुपर प्रॉफिट की सिचुएशन है, यहाँ तो फर्म कभी भी शटडाउन नहीं करेगा। इस बात को जरा समझिए आप, क्लियर है बात। ये तो सुपर प्रॉफिट है, बात सवाल है सुपर प्रॉफिट क्या होता है, तो ये होता है सुपर प्रॉफिट। बात करते हैं नॉर्मल प्रॉफिट क्या होता है, फिर मैं एबनॉर्मल लॉसेस पे जाऊंगा जहां पर शटडाउन कर देंगे, देखेंगे। वाई एक्स, सबसे पहले आप अपने रिवेन्यू को देख लें, ये आपके पास में क्या है, एवरेज रिवेन्यू या फिर बोल दीजिए मार्जिन रिवेन्यू और बोल दीजिए यहाँ पर प्राइस। ये क्यों आया मैंने पहले बता दिया आपको, ठीक है जी। अब यहाँ पर एक आप अपना बनाइए मार्जिनल कॉस्ट, ये आपका इक्विलिब्रियम हो गया, प्रोड्यूसर यहाँ पर ऑपरेट कर रहा है। अब दो चीज़ आप बनाएंगे, एक आप बना दीजिए एवरेज कॉस्ट और एक बनाइए आप एवरेज वेरिएबल कॉस्ट। यहाँ तक तो आप गिराएंगे, इसका उठा लीजिए आप एवरेज कॉस्ट, ठीक है, और एवरेज वेरिएबल कॉस्ट तो नीचे ही होता है। ये यहाँ तक आप गिराएंगे, इसके बाद उठाएंगे, बड़ी गैप कम होना चाहिए इसके बीच का, जो बात पहले समझाई थी मैंने आपको। अब आप देखिएगा जहाँ पर ये ऑपरेट कर रहा है फर्म, फर्म जहाँ ऑपरेट कर रहा है ई पॉइंट पर, आपका जो है एवरेज कॉस्ट कितना आ रहा है, औसत लागत कितना आ रहा है ई पर, ये आपके पास है पिंक, ये एवरेज कॉस्ट है ना, तो ये इसको टच कर रहा है, ये आपका एवरेज कॉस्ट है। और बताइए आपका एवरेज रिवेन्यू कितना हो रहा है, इतना ही एवरेज रिवेन्यू है ना इस पॉइंट पर, इतना एवरेज रिवेन्यू है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जितनी उसकी लागत है, जितनी उसकी कॉस्ट है, एवरेज मतलब पर यूनिट कॉस्ट और average revenue per unit revenue, वो दोनों के दोनों क्या है, इक्वल है। अगर आप क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो जितना उसके पास पैसा आया उतना ही पैसा उसके पास में गया भी। तो यहाँ पर आप ये नहीं बोलोगे उसका टोटल प्रॉफिट जीरो है, क्योंकि कॉस्ट के अंदर वो अपनी सैलरी, अपनी प्रॉफिट, कॉस्ट होता क्या है समझिएगा, कॉस्ट के अंदर वो अपना प्रॉफिट इंक्लूड रखता है। एक चीज़ को मैं बना रहा हूँ, इस पर दो रुपये मैंने रेंट दिया, एक रुपये मैंने लेबर चार्जेस दिए, एक रुपये मैंने इंटरेस्ट दिया और मैंने अपना खुद का भी दो रुपये प्रॉफिट रखा। तो मेरा कॉस्ट कितना है, दो एक तीन और तीन और एक चार और चार और दो छः रुपये कॉस्ट आया। अगर मुझे मेरा छः रुपये रिकवर हो रहा है तो ये मत सोचिए सर आपने कुछ नहीं कमाया। अरे भैया छः रुपये मेरा कॉस्ट आया तो इसमें मैंने अपना प्रॉफिट नहीं रखा था क्या?
तो अगर मुझे मेरा सारा कॉस्ट रिकवर हो जा रहा है तो उसमें मैंने अपना नॉर्मल प्रॉफिट अर्न कर लिया है। तो इसलिए इस सिचुएशन को जहां पर एवरेज कॉस्ट और आपका एवरेज रिवेन्यू इक्वल हो जाता है, इस सिचुएशन को हम क्या बोलते हैं, इस सिचुएशन को हम बोलते हैं कि नॉर्मल प्रॉफिट अर्न कर रहा है, वो अपना प्रॉफिट निकाल पा रहा है। इसके बाद अगर हम बात करेंगे रिवीजन क्लासेस में आपके डाउट जरूर आएंगे, उसमें मैं जरूर इसको डिटेल में और लूंगा। अब आपके पास में एक वो सिचुएशन, ये आपके पास में क्या है, average revenue, marginal revenue and price curve. Firm equilibrium में कहाँ है, फर्म इक्विलिब्रियम में यहाँ आएगा मार्जिनल कॉस्ट, ठीक है जी। अब आपके पास में average cost, average variable cost, यहां पर आप देखेंगे जरा क्लियर में तो खैर फर्म यहां पर आ गया है, लेकिन आप यहां पर एक बात देखिएगा, यहां पर ये इंटरसेक्ट कर रहा है। यहां पर ये समझने वाली बात है कि फर्म का जो है एवरेज इस पॉइंट पे देखिएगा, एवरेज रिवेन्यू ये है फर्म का, लेकिन फर्म का एवरेज वेरिएबल कॉस्ट भी एवरेज रिवेन्यू से ज्यादा है, तो अपना वो एवरेज वेरिएबल कॉस्ट भी रिकवर नहीं कर पा रहा है, क्योंकि रिवेन्यू तो यहीं तक है, लेकिन उसका जो है कॉस्ट एवरेज वेरिएबल कॉस्ट ज्यादा है। तो जब फर्म को एटलीस्ट वो अपना वेरिएबल कॉस्ट तक रिकवर नहीं कर पा रहा है, अपने लेबर के वेजेस भी नहीं रिकवर कर पा रहा है, रॉ मटेरियल का खर्चा भी नहीं निकाल पा रहा है, वो ये सिचुएशन वो सिचुएशन हो जाती है जहां पे फर्म क्या करती है, फर्म यहां पर क्या करेगी, शट डाउन कर देगी। क्लियर है मेरी बात, समझे या नहीं समझे? क्लियर है ना? तो ये पॉइंट कौन सा पॉइंट हो गया, ये पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है जहां पर फर्म क्या कर देगी, शट डाउन कर देगी। अब आप यहां देखिए, जैसे कि डायग्राम में आपको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं यहां पर कि marginal cost, average variable cost, आप देखेंगे कि यहां पर आपके पास में दोनों के दोनों क्या है, पर यूनिट कॉस्ट, और आपके पास में ये zero profit point. Zero profit point का मतलब ये हो गया आपके पास में कि जो आपके पास में एवरेज कॉस्ट है और जो आपके पास में मार्जिनल कॉस्ट है, दोनों क्या है यहाँ पर इक्वल है। क्लियर है? और शट डाउन पॉइंट आपका यहाँ पर आ गया, जहां पर कि आपके पास में आप यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करने की नीड थी, ऐसे एक लाइन आप ड्रॉ कर दीजिए, ठीक है जी, क्लियर है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपके पास में क्या है कि average variable cost marginal cost को यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहा है, लेकिन अगर आप रेवेन्यू की बात करेंगे तो यहाँ पर ये सिचुएशन, इस, इस सिचुएशन से आप निकाल दीजिए, नहीं तो ऐसे, ठीक है, क्लियर है। तो ये फर्म का इक्विलिब्रियम पॉइंट हो गया। लेकिन इस इक्विलिब्रियम पॉइंट पर अगर आप देखेंगे कि फर्म जो है उसका एवरेज कॉस्ट ज़्यादा आ रहा है और एवरेज, अ, रिवेन्यू उसका कम आ रहा है, पैसा कम आ रहा है, खर्चा ज़्यादा हो रहा है, तो ये वाला पॉइंट क्या हो गया, ये शटडाउन पॉइंट हो गया। हाँ, अगर फर्म यहाँ पर भी होता, यहाँ पर भी होता तो कम से कम वो अपना एवरेज वेरिएबल कॉस्ट तो निकाल रहा होता, यहाँ पर ऑपरेट करता। क्लियर है? तो इसलिए क्या है उसका ये शटडाउन पॉइंट है। तो कॉस्ट का चैप्टर यहाँ पर हो जाता है दी एंड। और शटडाउन पॉइंट में कोई डाउट आएगा एक बार देखिएगा, इसको दोबारा से रीड कर करके दोबारा से आपको करवा दूंगा मैं। शाम को हम मार्केट को, अ, पढ़ेंगे आज क्लास लेकर करके, और कल मैं हर हाल में कोर्स को ख़त्म करूंगा। कल 30 तारीख है और 30 तारीख आपका कोर्स जाएगा वाइंड अप, 10 दिन बचेंगे, 10 दिन में प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करने आपको करवाने लग जाऊंगा। नो, ठीक है जी, इसे करवा देता हूँ। ठीक है बच्चों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।